तो गईस यहां पर जो मचली है वो बिल्कुल बनके रड़ी हो चुका है और आभी हम आए अपना हेर कट कराने और देखते हैं किस तरीके का हेर हमारा जो है वो स्टाइल होता है हलो एवरीवन तो सब्सक्राइब आप सभी का मेरे यूटुब चानल पर तो आज का दिन कुछ ऐसा है कि कल रात में ममी और डड़ी जो है वो लोग गय थे राची किसी काम से तो यह पहली बार राइफ में जब ममी हम लोगो छोड़ के कहीं पर गई है एक दिन से जादे के ल खने का पistä थीएक फूर्ली में जोड़क सबनाने के सबवस्ता र्युण के में तो फूर फूरता सब्सक्राइब के systemने एक और चीज़ा हम सोच रहे हम अपना एक हैर कट कर आ ले बिकूस मेरा जो बाल आ इसमें बहुत सब्सक्राइब आ गया है नीचे में और हमको लगता है कि छे मेने से जादा हो गया है तो हम एक छोट शोचने कि थल्का-फुल्का हैर कट करा लेते हैं ताकि उसे क्या हो कि ज रही है इसके लिए हम जुह हो हेर कट कर आ ने जाए नीज ताकी मेरा नीचे का मितलब एत्ष होता है तो इस वचे से यहां पर हम चावल भी ले लिए उसको अच्छे से दो लिए और फिर पानी डाल के उसको चड़ा देते हैं ताकि चावल में एक सीटी आएगा मतलब यह बन जाएगा और फिर दूद भी ख़ला लिए हैं ताकि शाम में अगर हम लोग कुछ दूद अब हम यहां पर मचली को भी मारिनेट करके रख दिये थे आदे गंटे पहले और यहां पर हम क्या किया कि मारिनेट करने के बाद तेल डाले कराई में और उसको अच्छे से गर्म होने के लिए रख दिये हैं जब यह अच्छे से गर्म हो जाएगा उसके बाद यह करके हम इसमें मचली डालना शुरू करेंगे तब तक गरम करना है जब तक उसमें से धुआ नहीं आने लगे तभी मचली जो आपको प्रॉपरली फ्राई होगा तो देखिए मेरा जो तेल था वगदम गरम होगा इसमें हम डाल दिया है मचली आंड ये मस्क तरीके से पक तक पुछ नहीं करेंगे चुप चाप से अच्छे से पक ने देंगे ठीके ना ही हिलाना ना कुछ और अब देखिए पांच मिनिट हो गया है पांच मिनिट के बाद हम इसको टर्न किया और ये देखिए कितना सही गोल्डन ब्राउन कलर आया है तो मतलब इसका साइन है कि तो मेंक नमबर बना अगर आप इसको जादा हिलाओ गे ना क्या फिर पांच मिनिट के पहले अगर आप इसको हिलाना शुरू करो कि बार बड़ देखना शुरू करो तो क्या होगा कि मचली का जो पीसे से वो तूटने लगेगा अगर वो ताजा मचली को गाना प्रॉपर तो वो दम से तूटने लग जाएगा आपका बहुत बार हिलाओ लाओ गे तो इसलिए इसको हिलाना बिल्कुल नहीं और फिर जैसे आप टर्ण भी करो इसको दूसरे साइड से भी पांस साथ मिनट तक इक दम छोड़ दो पकाने पकने दो अच्छे से मीडियम फ्लेम पे और जब यह पक जाएगा तो आपका यह ऐसा रंग आएगा यह देखिए दोनों साइड इस तरीके का कलर आया है तो हम लोग अभी इसको जो है यहाँ पर जो तेल है एक्स्रा वो अटा के और फिर इसको निकाल लेंगे और इसी तरीके से हम अपना सारा मचली जो था वो ब कर पाएंगे तो इस वज़े से हम इसको खाते हैं बेसिकलिए हम आप लोग को प्रॉसस दिखाना चाहते थे मचली का कि हम कैसे बनाते तो वह दिखा दिए तो अभी हम लोग चलते खा पीके अपना हेर कट कराने ठीक है कि श्रुट कराने के लिए यहां पार्लर काफी अच्छा भी था और हम फ़स्स Domino अपना हेर कट कराने की लिए नहीं थे इस वज़े में या प्याएँ है अक्पीट कर रहे हैं तो अभीध कर रहे हैं थोड़ा क्यूंकि अभी दूसरे का स्थमर का हो रहा है तो फोटो शुरू हो चुका है, यहाँ पर हेर्कट ठीक है, तो अब यह आप लोग उसको इंचोई करो, करेंट को अदम को बहुत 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 लग गया था, तो इसेज़े हम बस एक फ्राई अंडा खाये थे, और फ्राई अंडा जो थैसा प्यास वेगरा से पिख ड़ताला के और अयरत विश्वी बुड़ए देट बहुत जुदेल सही बना हुआ था बॉइल अंडा है यह बहुत जाए रखने वाला है आप लोग को सब्सक्राइब निए तो हम घराच के हैं और है करा लिए अभी हम आप लोग को प्रपरली दिखाते हैं इसको अभी आप लोग को भले थोड़ा जीव लग रहा होगा वट तम इसको दिखाते हैं एक साइट कर बाल को भी आपने बाल को करेंगे ना तो यह बहुत सही लोग आएगा वहां को अभी तयार वगे रहा हो गया तो आप लोग को दिखाएंगे तो यह कुछ इस तरीके का लुक आएगा क्योंकि यह हम पूरा बाल जो है वो सो कटवा लिये हैं आगे से सर्फ पीछे से बस हम अपना स्प्रिटेंट्स हडवाए हैं यानि कि बाल बस ट्रिम करा हैं आगे से हम इसको कटवा लिये हैं और यह भी इस साइट से ब्यंस को पड़ा कटवा लिये हैं तो यह कुछ इस तरीके का लुक आएगा अगर आप लोग साइट से देखोगे ना तो यह ऐसे टाइप स करा लिये ताकि उसे क्या हो कि बाल में मेरा अच्छा से एक लुक भी आ जाएगा तो इस तरीके का आपरों को दिखेगा तो तो ऐसा लगेगा जब हम प्रॉपली तयार हो जाएंगे और बालों को सही से कड़ेंगे तो ठीक है तो फिलहाल है अगर तो हो चुका है आंट व पेल आइकन मिलते हैं एक नए व्लॉग में एक नई सोड़ी के साथ तब तक के लिए बाबाए